नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 5 अगस्त 2022। देख लेते हैं इंडियन, इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं Explained page की, जिसमें जो फर्स्ट पॉइंट है वो ये कि Ukraine से पहला ग्रेन से लोडेड शिप जो है वो रवाना हो गया है, जो कि Sierra Leone, that means West African country में जा कर के वहाँ, वहाँ तक जाएगा ये, ठीक है। फिर बाद में अफ्रीकन कंट्रीज़ में कॉर्न की सप्लाई हो पाएगी, मेज़ की सप्लाई हो पाएगी। ये कहाँ से एक्सपोर्ट हुआ? Ukraine के ओडेसा पोर्ट से। मैपिंग देख लेंगे, थोड़ी नज़र डाल लेंगे, ठीक है। इसके अलावा देखा जाए तो, अ, लीबिया की कैपिटल त्रिपोली, उधर भी सप्लाई का क्लियरेंस होना ज़रूरी है। और वैसे देखा जाए तो यूक्रेनियन ग्रेन इंटरनेशनल मार्केट में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और Ukraine जो कुछ भी एक्सपोर्ट करता है वो ब्लैक सी में लोकेटेड जितने भी पोर्ट्स हैं उधर से करता है, जहाँ पर रशिया ने अच्छे से Ukraine को घेरा हुआ है। अभी देखो ये जो शिप रवाना हुआ है ना, इसका नाम है रजोनी, ठीक है। अभी ये बेसिकली टर्की के कोस्ट को अभी पास कर चुका है। टर्की के पास में वहाँ पर बो-, अ, बॉस्फोरस स्ट्रेट है, ठीक है, उसके थ्रू हाँ, वहाँ पर दो इंपॉर्टेंट स्ट्रेट्स हैं, उनके बारे में हम मैपिंग पूरी अच्छे से देख लेंगे तब और समझ में आ जाएगा। तो ये यूनाइटेड नेशन ने इसके बीच में एक अब इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया है, जिसमें रशिया और Ukraine को कम से कम ये ग्रेन एक्सपोर्ट के लिए एक टेबल पे लाने के लिए यूनाइटेड नेशन और टर्की दोनों का कोलेबोरेशन वहाँ पर देखने को मिला, ठीक है। अब देखो एक्सपोर्ट जो हुआ है वो मेनली ओडेसा, चोर्नोमोर्स्क और, अ, यूजनी, ये तीन पोर्ट्स हैं। ये ओडेसा के पास पास के ती-, दो और पोर्ट्स हैं। यहाँ से Ukraine मेजरली अभी एक्सपोर्ट कर रहा है, ओके। ये ब्लैक सी में लोकेटेड ही पोर्ट्स हैं। अब देखो ग्लोबल सप्लाई चेन में Ukraine का क्या इंपॉर्टेंट रोल है वो अगर देखें तो देखो वीट एक्सपोर्ट करने में पाँचवें नंबर पे आता है Ukraine. पहला तो रशिया है, फिर यूरोपियन यूनियन है, फिर ऑस्ट्रेलिया, फिर यूएस और फिर आता है Ukraine. तो एक तो पॉइंट ये। बार्ली की बात करें तो Australia, European Union, Argentina, Russia के बाद में फिर नेक्स्ट नंबर आता है। इसके अलावा कॉर्न, मेज़ की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया, अर्जेंटीना, ब्राज़ील के बाद में चौथे नंबर पे आता है। रेपसीड, उसके एक्सपोर्ट में नंबर 2 पे आता है कनाडा के बाद में, और नंबर 1 पर आता है sunflower oil, oil cake, meal and seed में। ओवरऑल देखा जाए तो ये है Ukraine की तरफ से जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हैं उनके एक्सपोर्ट की एक लिस्ट, जहां पर Ukraine टॉप 5 में पार्टिसिपेट करता हुआ दिख रहा है, टॉप 4 में पार्टिसिपेट करता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। इसके अलावा देखा जाए तो United States Department of Agriculture के हिसाब से अगर देखें तो Ukraine ने 2021 में लगभग 27.8 बिलियन डॉलर्स का एग्रीकल्चरल एक्सपोर्ट किया था, जिसमें सनफ्लावर ऑयल भी है, कॉर्न भी है, वीट भी है, रेपसीड भी है, बार्ली भी है, सनफ्लावर मील भी है। ये इसके अलावा जो मेन मार्केट्स हैं जिनको Ukraine सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है, अपना एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट जो है वो कहाँ पर जाता है mainly? European Union number one seven point seven billion dollars, China four point two billion dollars, India फिर नंबर थ्री पे आ जाता है टू बिलियन डॉलर्स। ठीक है, India में हमारे मेनली क्या है? सनफ्लावर ऑयल। ठीक है, सूरजमुखी का जो तेल है वो हम ज़्यादा इंपोर्ट करते हैं, वो लगभग वन पॉइंट नाइन बिलियन से टू बिलियन के बीच में वेरी करता है। ओके, ट्रेड जो होती है वो किधर से हो रही है Ukraine की? ब्लैक सी में जो भी पोर्ट्स हैं उनके थ्रू। इसके अलावा देखें Ukraine हमारे लिए कैसे इंपॉर्टेंट है। Ukraine से हम लगभग twenty one point seven six, seven six lakh ton sunflower oil है वो इंपोर्ट किया है हमने दो हज़ार बीस इक्कीस में, और दो हज़ार इक्कीस बाईस में देखा जाए तो वो थोड़ा सा रिड्यूस हुआ मार्जिनली। बाकी twenty point four five million ton I mean lakh ton हमने सनफ्लावर ऑयल इंपोर्ट किया है, जिसकी वैल्यू आप देख सकते हो दो हज़ार बीस इक्कीस में तो कितनी वन पॉइंट नाइन सिक्स बिलियन, और फिर बाद में दो हज़ार इक्कीस बाईस में आप देखो टू पॉइंट एट एट बिलियन, इतना महंगा तेल हमने खरीदा है सनफ्लावर ऑयल। ठीक है, ये तो हम बार बार डिस्कस करते हैं ना कि क्रूड ऑयल तो मंगाते ही हैं हम, इंपोर्ट करते ही हैं, कुकिंग ऑयल या एडिबल ऑयल भी हम इंपोर्ट ही करते हैं ज़्यादातर। इसके अलावा Ukraine से हम क्या-क्या चीज़ें मंगाते हैं उनकी अगर बात करें तो Ukraine का शेयर अगर देखें तो आप देख लो नंबर वन कंट्रीब्यूशन Ukraine का है सनफ्लावर ऑयल में। सनफ्लावर ऑयल में हमने जो इंपोर्ट किया दो हज़ार बीस इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस बाईस में वो कितना था? Two point zero nine billion dollars. ये पैसा हमने पे किया है Ukraine को सनफ्लावर ऑयल इंपोर्ट करने के लिए दो हज़ार इक्कीस बाईस में। दो हज़ार बीस इक्कीस में ये कितना था यहाँ देख सकते हो वन पॉइंट सिक्स बिलियन डॉलर्स। फिर उसके बाद में नंबर टू पे सनफ्लावर सप्लाई करने वाला कंट्री आता है वो है रशिया, जो कि बहुत ही लेट है। फिर रशिया से हम कितना इंपोर्ट करते हैं? Around four point forty seven point one six million dollars का पेमेंट, और कितना है अमाउंट ये देख सकते हो थ्री पॉइंट फोर लाख टन। फिर उसके बाद में अर्जेंटीना आता है। अर्जेंटीना से हम जो सनफ्लावर ऑयल इंपोर्ट करते हैं वो कितना है? One point eight five lakh ton, दो हज़ार इक्कीस बाईस का ये डेटा है। ओके, और कितना अमाउंट हमने पे किया? Two fifty eight point six six million dollars. तो ऐसे में Ukraine को तो हम वन पॉइंट सिक्स बिलियन या टू, टू बिलियन डॉलर्स तक पेमेंट करते हैं, इतना इंपोर्ट है हमारा। और रशिया को, अर्जेंटीना को हम मिलियंस में पे कर रहे हैं। तो ऐसे में Ukraine पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंसी है अगर हम सनफ्लावर ऑयल की बात करें। India जो है वो fourth largest consumer, I mean India में फोर्थ लेवल पे सबसे ज़्यादा हाईली कंज्यूम्ड जो, आ, मतलब हाईली कंज्यूम जो वेजिटेबल ऑयल है उसमें नंबर फोर पे आता है सनफ्लावर ऑयल। सबसे ज़्यादा हम कंज्यूम करते हैं कौन से?
Palm oil, number two soybean oil, number three mustard and rapeseed, और फिर फोर्थ पे आ जाता है सनफ्लावर। किसका कितना कंजम्पशन है यहाँ पर हाईलाइटेड है आपके पास में। और 70% के लगभग जो सनफ्लावर ऑयल हमारे यहाँ पर कंज्यूम होता है वो केवल और केवल सदर्न स्टेट्स में ही कन्फाइंड है। इसके आगे 10 से 12% जो कंजम्पशन है सनफ्लावर ऑयल का वो महाराष्ट्र में है। और इम्पोर्ट मेनली कहाँ से होता है? काकीनाडा, कृष्ण, कृष्णापट्टनम, चेन्नई और मंगलुरु पोर्ट से। कई बार कांडला और जो जे एन पी टी है ना महाराष्ट्र में, वहाँ पर भी इम्पोर्ट हो जाता है। तो ये मेजर, मेजर पोर्ट क्या मतलब मेन पोर्ट्स है जहाँ पर आप सनफ्लावर ऑयल को इम्पोर्ट होता हुआ देख सकते हो इंडिया में। ठीक है, फिर हम बात करें सनफ्लावर ऑयल पे ये लड़ाई हुई तो इसका इम्पैक्ट क्या था। देखो इसका तो सीधी सी इक्वेशन ये है कि इंडिया की जो रिक्वायरमेंट होती है ना उसका 70 टू 80% हम इम्पोर्ट करते हैं कहाँ से, Ukraine से। और उसमें भी देखा जाए तो मेजर जो एक्सपोर्ट है Ukraine का जो इंडिया के लिए आता है वो ओडेसा, मोरियोपोल इन से इन जगह से आता है। ठीक है, पर जिस तरीके से रशिया ने इन्वेड किया है तो Ukraine से तो देखो सप्लाई रुक गई है। अब जो लीड रोल प्ले कर रहा है ना सनफ्लावर ऑयल सप्लाई में वो है रशिया, फिर उसके बाद अर्जेंटीना। Ukraine से अभी केवल 20% ही हम इंपोर्ट कर रहे हैं हमारी रिक्वायरमेंट का जितना भी हम इंपोर्ट करते हैं। ठीक है, और रशिया जो है जो एक्सपोर्ट कर रहा है वो कहाँ से कर रहा है? तमन करके एक पोर्ट है और एक है रोस्टोव ऑन डॉन। ये दो हैं मेन पोर्ट्स जहाँ से रशिया एक्सपोर्ट कर रहा है। ये भी कहाँ पर लोकेटेड है? ये जो ब्लैक सी है उसी का एक्सटेंशन है सी ऑफ अजोव, वहाँ से एक्सपोर्ट करता है रशिया, जहाँ से हमारे यहाँ पे सनफ्लावर आता है। इनको भी हम देखेंगे सी ऑफ अजोव को और इनको भी अच्छे से। ठीक है, इसके आगे देखें, इधर आप देख सकते हो अमोनिया की बात करें फर्टिलाइज़र में तो वो भी देखो फर्टिलाइज़र मैन्युफैक्चरिंग में अमोनिया की रिक्वायरमेंट होती है और India 220.44 मिलियन डॉलर से लगभग 3.63 lakh ton of ammonia import कर चुका है 2021-22 में। तो आप देख लो कितना ज़्यादा डिपेंडेंट है Ukraine से ही, केवल इतनी ज़्यादा डिपेंडेंसी है। तो ऐसी परिस्थिति में हम देखें तो वीट हो गया, सनफ्लावर ऑयल हो गया, फर्टिलाइज़र के लिए इनपुट्स की रिक्वायरमेंट हो गई, ये सारी चीज़ों के लिए हमारे लिए Ukraine इंपॉर्टेंट बन जाता है। ठीक है, वीट भी हमने हमने इंपोर्ट किया हुआ है 2016-17, 2018-19, 17-18 में। वो बात अलग है कि अब इंपोर्ट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बट ओवरऑल देखा जाए ना तो ये जो फ़िलहाल Ukraine जो एक्सपोर्ट करना शुरू कर रहा है सनफ्लावर जिस तरीके से एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स को, तो वो हमारे लिए थोड़ी चैन की सांस हम कंसिडर कर सकते हैं कि चलो कम से कम सस्ते में थोड़ा आना मिल तो जाएगा। वो चीज़ ठीक है कि रशिया ने अपनी तरफ से बहुत सस्ता देने की कोशिश की है, पर कहाँ पर बिलियंस में हम इंपोर्ट कर रहे हैं वहाँ से, वो तो ऐसा ऐसे में पैसा खर्च तो होता ही है ना जब शॉर्टेज रहती है मार्केट में किसी भी प्रोडक्ट की।
नेक्स्ट है डेटा रेगुलेशन बिल जो है उसको विड्रॉ कर लिया है गवर्नमेंट ने। तो इस चीज़ के लिए अब क्या बात कही जा रही है कि जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी ने जो रिकमेंडेशंस दी हैं उन रिकमेंडेशंस को अब इम्प्लीमेंट करते हुए, ध्यान में रखते हुए अब ऐसा एक कॉम्प्रिहेंसिव लीगल फ्रेमवर्क लाया जाएगा जो कि ऑनलाइन स्पेस, जिसमें data privacy, internet ecosystem, cyber security, telecom regulation, ठीक है, नॉन पर्सनल डेटा, इन सबको कवर कर लिया जाएगा। क्योंकि यहाँ पर डेटा का, यहाँ पे बिल का नाम क्या था, पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन। तो अब नॉन पर्सनल डेटा भी तो आएगा ना, क्योंकि नॉन पर्सनल डेटा कौन सा होता है, जिसमें एक इंडिविजुअल की पर्सनल इन्फॉर्मेशन के बारे में पता ना पड़े, वो डेटा नॉन पर्सनल होता है, ठीक है। तो ऐसी परिस्थितियों में नॉन पर्सनल डेटा को यूटिलाइज करने के लिए क्या प्लान है कि भाई जो नॉन पर्सनल डेटा है उसको गवर्नमेंट इस तरीके से अवेलेबल कराएगी जिससे कि स्टार्टअप्स हैं या कोई भी न्यू रिसर्च कोई करना चाहे, रिसर्च एंड डेवलपमेंट कोई करना चाहे तो उसको वो डेटा ईजिली अवेलेबल हो सके। तो बोले इससे स्टार्टअप इकोसिस्टम बूस्ट होगा। तो ऐसे में नॉन पर्सनल डेटा को भी अब कवर किया जाएगा। तो जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी जो थी जिसमें राज्यसभा लोकसभा के मेंबर्स थे, उन्होंने इतने सारे रिकमेंडेशंस दे दी जिसके चलते, इतने अमेंडमेंट दे दिए जिसके चलते विड्रॉ ही कर लिया बिल को, बोला अब नया ही बिल लेकर के आएंगे। वैसे तो इस ये जो डेटा प्रोटेक्शन बिल था ना 2019 में जो एंटर हुआ था, इसमें क्या था, एक तो डेटा लोकलाइजेशन का मुद्दा था, एक ये था कि कोई भी सेंसिटिव डेटा जो है उसको बिना पूछे आप इंडिया से बाहर नहीं ले जा सकते, एक ऐसा था कि भाई कैसे भी करके आप इस बिल को फॉलो करोगे और अगर कोई भी कंपनी इस बिल के प्रोविज़न को फॉलो नहीं करती तो फिर उसके खिलाफ में कड़ी कार्रवाई होती। तो कुल मिलाकर के गवर्नमेंट के हाथ में बहुत सारी पावर्स थी जिसके चलते फेसबुक, गूगल जैसी बड़ी कंपनियों ने भी ऑब्जेक्शन किया था। अब देखने वाली बात यह है कि नया बिल जो है वो कब इंट्रोड्यूस होता है। वैसे देखा जाए तो ये जो डेटा प्रोटेक्शन बिल है ये 2019 में इंट्रोड्यूस हुआ था, 4 साल तक इस पर डिबेट हुए, 3 साल तक लगभग, और अब जाकर के विड्रॉ कर लिया गया है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इसमें ऑब्जेक्शन भी हो रहे थे और कमियां भी थी, अब अमेंडमेंट भी इतने सारे दे दिए। ये बिल कब स्टार्ट होता है, देखो B N Srikrishna, justice B N Srikrishna committee ने रिकमेंडेशन दी थी जिसके बेसिस पे ये बिल इंट्रोड्यूस होता है, ठीक है। और जब ये बिल इंट्रोड्यूस हुआ था तो उस टाइम पर बी एन श्रीकृष्णा ने खुद ने क्या कहा कि अगर ये बिल पारित हो गया ना तो इंडिया जो है वो ऑरवेलियन स्टेट बन जाएगा। ऑरवेलियन स्टेट का मतलब एक ऐसी सरकार होगी जो कि अपनी मनमानी करेगी, एट्रोसिटीज़ करेगी, रूल रेगुलेशन इतने कड़क बना देगी जिसके चलते किसी को फ्रीडम नहीं मिलेगी। तो बोला इस बिल में चेंजेस आने चाहिए। श्री बी एन जस्टिस श्रीकृष्णा ने खुद ने भी ये बात कही। तो अल्टीमेटली अभी जो रिकमेंडेशन आ गई उनको ध्यान में रखते हुए बिल को विड्रॉ कर लिया, बोला नया ही बिल बना देंगे, जब 90 से ज़्यादा अमेंडमेंट ही करने हैं तो बिल ही नया बना देंगे।
कमेटी की तरफ से रिकमेंडेशन दी गई है बारह अमेंडमेंट तो देखो बहुत सारे हैं, यहाँ पे देखो इक्यासी के लगभग अमेंडमेंट है, ठीक है, और भी कई चीज़ें, मतलब ये बारह रिकमेंडेशंस में इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन की बात करें तो एग्जिस्टिंग बिल जो था ये तो देखो डेटा प्रोटेक्शन के लिए पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन की बात कर रहा था, पर अब डेटा की ब्रॉडर प्रोटेक्शन की बात की जाएगी। साथ में नॉन पर्सनल डेटा इसको भी डिफाइन किया जाएगा। वही बात जिससे पर्सनैलिटी, पर्सनल इन्फॉर्मेशन को आप आइडेंटिफाई नहीं कर सको, वो डेटा नॉन पर्सनल डेटा होगा, तो बोला उसको भी प्रॉपर रेगुलेट करना है। सोशल मीडिया कंपनीज का रेगुलेशन क्या होगा, किस तरीके से। इसके अलावा जो भी आप डेवलपमेंट करते हो इंफ्रास्ट्रक्चर, जैसे मान लो कि कोई नई कम, कोई कम, अब जैसे फाइव जी ऑक्शन हुआ है तो फाइव जी ऑक्शन के बाद में नए इंस्ट्रूमेंट तो तैयार करने पड़ेंगे ना, हार्डवेयर भी लगेगा, नए सॉफ्टवेयर भी डेवलप होंगे, सारा काम होगा। तो ओवरऑल हार्डवेयर वही लिए जाए जो कि ट्रस्टेड हार्डवेयर है। ट्रस्टेड हार्डवेयर का मतलब क्या हो गया, जो स्मार्टफोन है, जो भी हम फिजिकल इक्विपमेंट्स इंस्टॉल करेंगे टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन के लिए, वो उन कंट्रीज से, उन कंपनीज से ही खरीदेंगे जिन पे हम विश्वास कर सकें। नहीं कल को ना चाइना जैसे कंट्री की अगर कोई कंपनी हो तो वो हमें ब्लैकमेल कर सकती है, तो उस चीज़ के लिए भी रिकमेंडेशन दी है। इसके अलावा सोशल मीडिया कंपनीज़ हैं, वो कंपनीज़ जो कि सोशल मीडिया इंटरमीडिएरी की तरह काम नहीं कर रही हैं, उन कंपनियों को कंटेंट पब्लिशर की तरह ट्रीट किया जाए, ये भी रिकमेंड किया है। इसका मतलब क्या है, देखो सोशल मीडिया इंटरमीडिएरी उनको बोला जाता है जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पचास लाख से ज़्यादा यूजर्स को हैंडल करते हैं, तो वो सोशल मीडिया इंटरमीडिएरी कंसिडर होते हैं, ठीक है। आईटी रूल ट्वेंटी ट्वेंटी वन के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ मैं। अब वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जिनके पास में पचास लाख से कम यूजर्स हैं, तो उनको क्या बोलोगे, तो उनको बोल दिया कंटेंट पब्लिशर। और कंटेंट पब्लिशर का मतलब क्या हो गया कि कोई भी इन छोटे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर कुछ भी कंटेंट शेयर करेगा ना, तो उस कंटेंट की सीधी जिम्मेदारी उस कंपनी की होगी जिस कंपनी के प्लेटफॉर्म पे वो कंटेंट शेयर किया है। इसका मतलब ये हो गया कि यूज़र शेयर करेगा पर उसको गवर्नमेंट किस नज़रिए से देखेगी कि उस कंपनी ने खुद ने पब्लिश किया है। इसका मतलब कि कंपनी प्रॉपर फिल्ट्रेशन का मेथड अडॉप्ट करे। तो ये चीज़ है, इसके ऊपर हो सकता है ऑब्जेक्शन हो, क्योंकि इसका मतलब तो ये हो गया कि छोटी कंपनियां हैं उनको आप स्पेस ही नहीं दोगे आगे बढ़ने का, ये एक ऑब्जेक्शन हो सकता है। बाकी देखो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट में भी देखो अमेंडमेंट लाए जाने की पूरी बातें चल रही है। साथ में डेटा लोकलाइजेशन की बात हो ही रही थी कि भाई इंडिया का डेटा, सेंसिटिव डेटा इंडिया में ही रहना चाहिए, और इंडिया से बाहर अगर लेकर के जाओ तो वहाँ पर ऐसी जगह पे आप लोकेट करो उस डेटा को जो कि ट्रस्टेड ज्योग्राफीज़ हैं, मतलब कि जहाँ पर इंडिया को ये लगे कि उस डेटा का वहाँ पर मिसयूज़ नहीं होगा, वहीं पर आप अपने सर्वर्स बनाओ। साथ में कल को ना मान लो कि कहीं पे कोई इशू आ जाता है, जैसे कोई क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन करनी है, तो जो ट्रस्टेड ज्योग्राफीज होगी ना, तो वहाँ पर से डेटा एक्सेस करने में इंडियन अथॉरिटीज़ को प्रॉब्लम ना आए। अब देखने वाली बात है कि क्या-क्या चीज़ें नहीं आती हैं, वो फाइनल जब होगा तब देखेंगे। बाकी फ़िलहाल तो है ये बताया है कि विंटर सेशन में कॉम्प्रिहेंसिव लीगल बैकिंग लाई जाएगी इस डेटा प्रोटेक्शन बिल को विड्रॉ करने के बाद में जो, ठीक है। अब इसमें जो है रिकमेंडेशन जो है जेसीपी की वो भी देखी जाएगी, और सुप्रीम कोर्ट का 2017 का जो पुट्टास्वामी केस का जजमेंट है, privacy judgement, right to privacy, उसको भी ध्यान में रखा जाएगा। अब देखते हैं विंटर सेशन में क्या बिल आता है, तब की तब देखेंगे। आगे चलते हैं। नेक्स्ट है रेयर अर्थ एलिमेंट्स को लेकर के जो नया कार्टल, नया ग्रुप बनाया जा रहा है वेस्टर्न कंट्रीज़ की लीडरशिप में, जिसमें यूएस मेन कंट्री है। जैसे हमने कल देख लिया था, इस ग्रुप को क्या बोला था, MSP, इसका मतलब Minerals Security Partnership. अब देखो इसमें क्या है, देखो कोविड नाइन्टीन जब आउटब्रेक हुआ था ना, तब उसके बाद में चाइना प्लस वन करके अपनी तरफ से चाइना ने एक स्ट्रेटेजी अडॉप्ट की थी, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आई थी जो रेयर अर्थ मिनरल्स हैं उनमें, या फिर लिथियम, कोबाल्ट, इनकी सप्लाई में, क्योंकि चाइना ने अपनी मनमानी करनी शुरू कर दी थी। बोला हम, हमें जो ठीक लगेगा हम उस कंट्री के साथ ही कंटेंट शेयर करेंगे। तो सप्लाई चेन में बहुत ज़्यादा डिसरप्शन आ गया था। इसके चलते अभी वेस्टर्न नेशंस ने ये डिसाइड किया है कि चाइना का हमें कुछ ना कुछ ऑल्टरनेट ढूंढना होगा, तब जा कर के ये जो की इंडस्ट्रियल सप्लाईज है वो इंश्योर हो पाएगी। तो इसके लिए यूएस के अलावा 10 और कंट्रीज़ ने मिलकर के 11 कंट्रीज़ ने ये एम किया है कि जो क्रिटिकल मिनरल्स हैं जो आज के टाइम पे हाई टेक्नोलॉजी इक्विपमेंट से रिक्वायर्ड होते हैं, बोला उसके लिए हम सब मिलकर के एक साथ काम करेंगे। इस ग्रुप को बोला जा रहा है Minerals Security Partnership. अब देखो दिल्ली भी अपनी तरफ से डिप्लोमेटिक लेवल पे काम कर रहा है कि एंट्री मिल जाए, पर अभी तक दिल्ली की एंट्री नहीं है, कल हमने देख लिया था। अब यूएस के अलावा 10 पार्टनर कंट्रीज कौन-कौन से हैं, इधर देख सकते हो ऑस्ट्रेलिया, फिर इधर देखो Canada, Finland, France, Germany, Japan, Republic of Korea जिसको साउथ कोरिया बोलते हैं, स्वीडन, यूनाइटेड किंगडम और यूरोपियन कमीशन। काम क्या है, MSP कॉन्स्टिट्यूट करेंगे, जिससे कि जो इम्पोर्टेंट एलिमेंट्स हैं उनके लिए चाइना के सामने इनको ना गिड़गिड़ाना पड़े। वो कौन-कौन से हैं, कोबाल्ट, निकल, लिथियम और 17 रेयर अर्थ एलिमेंट्स हैं, रेयर अर्थ मिनरल्स हैं। वो मेजरली ये जो है इनमें उनकी चाइना की बहुत ज़्यादा मोर और लेस मोनोपोली स्टैब्लिश हो चुकी है। तो ऐसे में चाइना का ऑल्टरनेट निकालने के लिए इन कंट्रीज़ ने ये कार्टल बनाया है। और आप देखो कि रेयर अर्थ मिनरल्स पहली चीज़ तो चाइना के पास में अच्छे खासे हैं, दूसरा कोबाल्ट की बहुत सारी माइंस को अफ्रीका में चाइना ने पहले ही एक्वायर कर लिया। ठीक है, अभी कुछ दिनों पहले ध्यान आपको हमने एक न्यूज़ डिस्कस की थी कि घाना में, घाना था कि या कोंगो था, शायद कोंगो, यस कोंगो, कोंगो की गवर्नमेंट ने ये बोला कि भाई ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन में हमारा कोई कंट्रीब्यूशन नहीं रहा है पास्ट में, हम तो यहाँ पर प्रोडक्शन करेंगे। तो वहाँ पर ये अफ्रीकन कंट्रीज़ को पता हवा कौन दे सकता है, ये मेरा कयास है, हो सकता है मैं गलत हूँ, ये चाइना वहाँ पर अड़ंगे लगवा रहा है, ठीक है, कि पैसे तो लगा दिए वहाँ पे, अब पैसे लगवाएगा तो वहाँ पर माइनिंग भी करेगा, माइनिंग करेगा तो दूसरे कंट्रीज़ जो दबाव बनाएंगे कि भाई क्लाइमेट चेंज हो रहा है, हमें कार्बन एमिशन को रोकना है, तो उनकी दबाव को किस बात को कह के इग्नोर किया जा सकता है कि भाई डेवलप्ड कंट्रीज़ ने जो किया था वो डेवलप्ड कंट्रीज़ ही भुगते भाई, हम कैसे उस चीज़ के लिए हमारा कैसे कंट्रीब्यूशन ज़्यादा कर दें। वैसे बेशक एक तरीके से देखा जाए तो ये सच है, इंडिया भी तो यही कहता है ना कि भाई हमने थोड़े ना किया है ये जो पॉल्यूशन है जिसकी वजह से आज क्लाइमेट चेंज हो रहा है, पर इसका मिसयूज अफ्रीका में चाइना जैसे कंट्रीज उठा सकते हैं, ये एक पॉइंट बनता है। अभी ये जो रेयर अर्थ एलिमेंट्स हैं इनकी कल हमने लिस्ट देख ली थी, रिवाइज कर लो। 17 रेयर अर्थ एलिमेंट्स हैं जिनमें से 15 तो लेंथेनाइड्स हैं। आप अगर पीरियोडिक टेबल देखोगे ना तो पीरियोडिक टेबल में नंबर 57 से लेकर के नंबर 71 तक के जितने भी एलिमेंट्स हैं उनको क्या बोलते हैं, लेंथेनाइड्स, जिसमें 57 वाले का नाम क्या है, लेंथेनम, इसलिए लेंथेनाइड हो गए इसके आगे आने वाले सारे। इसके अलावा प्लस इसमें और ऐड कर दो किसको, स्कैंडियम को, जिसका एटॉमिक नंबर है 21। इसके अलावा यिट्रियम को जो 39 है, तो ये आ जाते हैं सारे रेयर रेयर अर्थ एलिमेंट्स में। और रेयर अर्थ एलिमेंट्स को आप दो कैटेगरीज में डिवाइड कर ही सकते हो, एक तो लाइट और एक हैवी। तो रेयर अर्थ एलिमेंट्स जो कि इंडिया में अवेलेबल हैं उनकी अगर बात करें तो वो कौन से हैं, लेंथेनम, सेरियम, नियोडीमियम, इसके अलावा ये नाम थोड़े डिफिकल्ट है, ठीक है, पैरासियोडाइमियम और एक सेमेरियम। ये कुछ एलिमेंट्स हैं जो रेयर अर्थ एलिमेंट की कैटेगरी में आते हैं जो कि इंडिया में अवेलेबल है। बाकी इसके अलावा डाइस डिस्प्रोजियम, टर्बियम, यूरोपियम, ये ऐसे एलिमेंट्स हैं जो कि जिनको क्लासीफाई किया जाता है किसमें, heavy rare heavy rare earth elements में, जो कि इंडिया में अवेलेबल नहीं है। इंडिया में हम एक्सट्रैक्ट नहीं कर सकते इतनी अच्छी क्वांटिटी में, या फिर जो कहते हैं ना कॉमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू से एक्सट्रैक्टेबल नहीं है। इसके अलावा देखा जाए तो चाइना पे डिपेंडेंसी ज़्यादा रहती है इन हैवी रेयर अर्थ एलिमेंट्स के लिए, और चाइना जो है वो रेयर अर्थ एलिमेंट्स में ग्लोबल प्रोडक्शन का 70% अकेला प्रोड्यूस करता है। तो यूएसए के जियोलॉजिकल सर्वे के हिसाब से ये कहना है कि भाई चाइना जो है इसने पहले से ही अपना इरेटिक बिहेवियर दिखाना शुरू कर दिया था 1990 में। तब भी बहुत सारी कंपनीज को डिनाई कर दिया था चाइना ने कि हम आपको रेयर अर्थ एलिमेंट नहीं देंगे, तो बोला उस चीज़ से, और अभी चाइना अपनी तरफ से दादागिरी कर ही चुका था कोविड के टाइम पे, तो ऐसे में डिसाइड ये किया गया कि भाई ऑल्टरनेट हमें निकालना होगा कुछ ना कुछ। अब देखो ज़रूरत क्यों है इन मिनरल्स की, देखो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की अब डिमांड बढ़ रही है। हमारे देश में भी हमारी गवर्नमेंट ने टारगेट किया हुआ है कि अब कैसे भी करके इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को हमें ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाना है। इसके अलावा mobile phone, computer, hard drives हैं, इलेक्ट्रिक एंड हाइब्रिड व्हीकल्स हैं, सेमीकंडक्टर या फ्लैट स्क्रीन टीवीज़ होते हैं जो हम आजकल देखते हैं, पैनल टीवी, राइट। इसके अलावा मॉनिटर्स हैं, इनमें बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं ये मिनरल्स, चाहे क्वांटिटी कम हो बस इन, बट इनके बिना एफिशिएंटली वो इंस्ट्रूमेंट काम नहीं करेंगे।
इसके अलावा लिथियम आयन बैटरीज का चलन जो है वो भी है, और साथ में हमारी गवर्नमेंट ने तो ये तो इंटरनेशनली हो गया, और डोमेस्टिकली देखें ना तो कंट्री का टारगेट क्या है कि 2030 तक जितने भी टू व्हीलर या थ्री व्हीलर चलेंगे उनमें से 80% इलेक्ट्रिक होने चाहिए। जितनी बसेज चल रही हैं उनमें 40% बसेज होनी चाहिए। कार्स जो चल रही हैं वो 30 से 70% तक हो जानी चाहिए। ओवरऑल देखी जाए तो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को राइज करना हमारा भी तो टारगेट है ना। अब देखो बात ऐसी है कि इंडिया को क्यों नहीं इंक्लूड किया। देखो इंडिया के पास में एक्सपर्टाइज नहीं है, टेक्नोलॉजी नहीं है, और रिजर्व हमारे पास अवेलेबल है, हम उनको भी यूटिलाइज नहीं कर पा रहे हैं, तो मजबूरन हमें चाइना जैसे कंट्रीज़ पे डिपेंडेंसी रखनी पड़ती है। तो जिस तरीके से हम ऑयल इंपोर्ट करते हैं ना, वैसे ही इन एलिमेंट्स को, रेयर अर्थ एलिमेंट्स को हम इंपोर्ट करते हैं। तो बोले इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अगेन टेक्नोलॉजी डेवलप करनी पड़ेगी। जबकि ऑस्ट्रेलिया, कनाडा जैसे कंट्रीज़ को एंट्री मिली है, क्यों? इनके पास रिजर्व्स भी हैं और टेक्नोलॉजी भी है। जापान को एंट्री इसलिए मिली है कि इनके पास एलिमेंट तो नहीं है, रिजर्व्स तो नहीं है, पर इनके पास में टेक्नोलॉजी है, इसलिए ये ये जो MSP है 11 कंट्रीज़ का, इसमें एंट्री मिल गई इन कंट्रीज़ को। तो इंडिया को भी कुछ ऐसा ही अपनी तरफ से सॉलिड सपोर्ट बताना होगा। सबसे पहली चीज़ तो खुद के रिजर्व्स या फिर टेक्नोलॉजी खुद डेवलप करो, तब जा कर के इंडिया को आगे देखते हैं। बाकी तो मौका मिल भी सकता है, कोई बड़ी चीज़ नहीं। आजकल इंडिया जो इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स है वहाँ पर अपनी अच्छी खासी इमेज लेके चलता है। बाकी रिजल्ट जो होगा वो देखेंगे, आगे चलते हैं अभी। नेक्स्ट हम आ गए इकोनॉमी पेज पे। देखो आईएमएफ ने अपनी तरफ से इंडिया को कुछ सजेशन दिए हैं। उन सजेशंस की अगर बात करें तो वो हो सकता है आपके भी आंसर राइटिंग में हेल्प कर जाएं। ठीक है, देखो क्या क्या है। नंबर वन कि इंडिया ने जो इकोनॉमी को स्टिमुलस देने के लिए अपनी तरफ से मॉनेटरी पॉलिसी थोड़ी सी रिलैक्स कर रखी है, या गवर्नमेंट ने जो फिस्कल सपोर्ट दे रखा है जिससे कि सस्ते में लोन मिलना, ज़्यादा से ज़्यादा गवर्नमेंट अपनी तरफ से पैसा खर्च कर रही है, बोलो अब उसको विड्रॉ कर लेना चाहिए। पहला काम तो ये, जिससे कि गवर्नमेंट का खुद का जो बैलेंस है वो ना बिगड़े और आरबीआई को भी ज़्यादा लोड ना लेना पड़े इन्फ्लेशन कंट्रोल करने के लिए। दूसरी चीज़, एक्सपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट करने की ज़रूरत है। इंटरनेशनल मार्केट के साथ इंटीग्रेशन और एक्सपोर्ट को हमें प्रमोट करना चाहिए। साथ में जिन कंट्रीज़ के साथ में हमें फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन करने हैं उनको जल्दी से जल्दी फाइनलाइज कर देना चाहिए, जिससे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करें और उससे क्या होगा, हम फॉरेक्स भी ज़्यादा से ज़्यादा अर्न कर पाएंगे। तो इस जैसे अभी डॉलर के अगेंस्ट में रुपी डेप्रिशिएट कर रहा है तो वो थोड़ा सा कंट्रोल में आ जाएगा। साथ में लिबरलाइजेशन की बात भी की है। वैसे तो हम लिबरलाइज ऑलरेडी कर चुके हैं, पर कुछ इन्वेस्टमेंट के ऐसे सेक्टर्स हैं जहां पर अभी भी गवर्नमेंट रेगुलेशन है। तो आईएमएफ ने ये बोला है कि थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट को भी, रिजीम को भी थोड़ा सा लिबरलाइज करो, टैरिफ को भी रिड्यूस करो। साथ में जो इंटरमीडिएट गुड्स हैं, इंटरमीडिएट गुड्स का मतलब हो गया कि हम कोई बाहर से मान लो कि कुछ टूल इक्विपमेंट मंगवाते हैं, वो मंगवाया हमने और मंगवा करके उन टूल इक्विपमेंट का यूज़ करके फाइनल प्रोडक्ट बना करके और फिर बाद में डोमेस्टिक कंजम्पशन के लिए भी यूज़ कर लिया और उसको एक्सपोर्ट भी कर दिया। तो ये जो टूल आ रहे हैं ना, ये इंटरमीडिएट गुड्स हैं जिनको कंज्यूमर यूज़ नहीं करेगा, जिनका यूज़ करके फाइनल गुड्स बनाए जाएंगे। तो बोलो उन पे भी टैरिफ थोड़ा सा रिड्यूस करो, ये भी बात कही है आईएमएफ ने। इसके अलावा डॉलर के अगेंस्ट में जो रुपी डेप्रिशिएट कर रहा है उसके लिए जिस तरीके से आरबीआई ने अपनी तरफ से एक्शन लिया है कि मार्केट में डॉलर का सर्कुलेशन बढ़ाया, आप देखते हो फाइव बिलियन डॉलर्स के लगभग आरबीआई ने सीधे मार्केट में इन्फ्यूज़ किए थे और जो रुपी था उसको कलेक्ट किया था। तो बोले ये चीज़ें डिसरप्शन के टाइम पे तो अच्छी खासी तरीके से की जा सकती है। और आरबीआई के पास में अभी इतना कम भी रिजर्व नहीं है, हमारे पास में आठ महीने का इंपोर्ट कर सके इतना हमारे पास में फॉरेन एक्सचेंज पड़ा है। तो लोड वाली तो चीज़ नहीं है, पर वही चीज़ है कि एक्सपोर्ट को तो हमें देखो वैसे भी प्रमोट करना है ही, ठीक है। कुछ चीज़ें हैं देखो, सजेशन हमेशा लेनी चाहिए, काम वही करना चाहिए जो हमारे लिए सूटेबल हो, पर बाकी सजेशन लेने डेफिनेटली है, ठीक है। इसके अलावा 2022 की जो एक्सटर्नल सेक्टर रिपोर्ट आई थी आईएमएफ की, उसमें क्या कहा कि स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की ज़रूरत है जिसके बेसिस पे आप ग्लोबल वैल्यू चेन के साथ इंटीग्रेट करो इंडिया की इकोनॉमी को और एफडीआई को अट्रैक्ट करो। ये चीज़ यहाँ पर आईएमएफ की तरफ से सजेशन दिए गए हैं। ये इकोनॉमी पेज की इकलौती इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी, वो हमने देख ली। एक काम करना, आईएमएफ को यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से एक बार पढ़ लेना। वर्ल्ड पेज पर चाइना बहुत ज़्यादा आग बबूला हो चुका है और मिसाइल्स फायर कर दी, और मिसाइलें भी ऐसा नहीं कि वो ताइवान के आसपास ही गिरी है, जापान की एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में भी मिसाइलें टिका दी ले जाके, ठीक है। तो ये जो चीज़ है ये एग्रेशन दिखा रहा है चाइना का। अब यहाँ पर देखो आप कि चाइना ने जो मिलिट्री ड्रिल्स की है ताइवान के आसपास में, वो देखो, ये ताइवान हो गया, ये ताइपी, ये यहाँ की कैपिटल है ही, और ये जो अंदर वाली लाइन है ना, ये वाली, ये लाइन है ताइवान की मैरीटाइम बॉर्डर, इसके बिल्कुल चारों तरफ से घेर लिया ढंग से। यहाँ यहाँ पर मिलिट्री एक्सरसाइज कराई है। वैसे ताइवान ने भी अपनी तरफ से डिप्लॉयमेंट कर दिए थे, और ये कोई पहली बार नहीं है। 1995-96 में जब वहाँ पर प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हुए थे, वहाँ पर कहते हैं ना कि डेमोक्रेसी को प्रमोट करने वाले लीडर जब प्रेसिडेंट बने थे, तब भी चाइना ने उस टाइम पर भी एक्सरसाइजेस की थी। कहाँ कहाँ, ये देखो यहाँ, ये जो लाइट वाला स्क्वायर है ना, ये पहले एक्सरसाइज हो रखी है, और अब की बार देखो कहाँ कहाँ एक्सरसाइज हुई है, नाम ज़रूर देख लेना, ठीक है। ये देखो, एक तो मात्सु आइलैंड के पास में, एक यहाँ पर तकेटोमी आइलैंड हो गए, ताइवान का टेरिटोरियल वाटर है ही, यहाँ पर ये एक्सरसाइजेज हो ही रही है, बस मेन चीज़ यही थी। और इधर पेलोसी ने अपनी तरफ से एक स्टेटमेंट दिया कि अगर नॉर्थ कोरिया न्यूक्लियर वेपन छोड़ दे तो पूरा सपोर्ट देने के लिए तैयार है, पर नॉर्थ कोरिया विश्वास नहीं करेगा, लगता नहीं है यूएसए पे। राज्यसभा में एक बिल पारित हुआ है, ठीक है, फैमिली कोर्ट्स बिल। इस बिल में ये है कि आ, हमारे देश में अगर हम देखें ना तो लगभग 26 स्टेट्स एंड यूटीज़ में लगभग 715 फैमिली कोर्ट्स हैं। उन 715 फैमिली कोर्ट्स में से हिमाचल प्रदेश और नागालैंड, हिमाचल प्रदेश में दो फैमिली कोर्ट्स हैं, नागालैंड में लगभग दो ही वहाँ पर है, ठीक है। तो इस वजह से उनको इंक्लूड, अभी तक इनका इंक्लूजन नहीं था, ठीक है। जो फैमिली कोर्ट बिल है ना या फैमिली कोर्ट एक्ट है, तो उनके इंक्लूजन के लिए अमेंडमेंट इंट्रोड्यूस किया गया था। तो आप एक काम कर लो, फैमिली कोर्ट्स के बारे में एक बार UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से लक्ष्मीकांत है तो उसमें पढ़ लो, या फिर आप वैसे गूगल करके उसको रिवाइज कर लो, नोट मेकिंग कर लेना। ओके, आगे चलते हैं। अब मैप देख लेते हैं एक बार। ये आपके सामने मैप है ब्लैक सी का, इसको इसके साथ में जो कोस्टल लाइन शेयर करने वाले जो उनके नेम्स देख लो, रशिया है, फिर इधर Ukraine आ गया, फिर इधर रोमेनिया आ गया, बुल्गारिया आ गया, और फिर इधर आ गया टर्की और ये जॉर्जिया, ठीक है। ये कंट्रीज़ हैं जो कि अपनी कोस्टल लाइन शेयर करते हैं ब्लैक सी के साथ में। ये ब्लैक सी है, इसी का एक्सटेंशन है इधर सी ऑफ अजोव, जो कि यहाँ से स्ट्रेट ऑफ कर्च वो इसको कनेक्ट करती है। और ये है वो सिटी या कोस्टल सिटी जहाँ से एक्सपोर्ट हो रहा है Ukraine से ग्रेन का, जिसका नाम है ओडेसा, ठीक है। और ये है क्रीमियन पेनिनसुला जो कि रशिया ने 2014 में ही हथिया लिया था। ओके, ये है सिटी इस्तांबुल, ठीक है, जो कि टर्की की है। तो टर्की देखो इधर भी है और इधर क्रॉस करने के बाद में इधर थोड़ा सा ये पार्ट भी आ जाता है इस्तांबुल, जो कि पहले कॉन्स्टेंटिनोपल के नाम से जाना जाता था। और यहाँ पर इस मैप में देखो आप, ये है बोस्फोरस, ठीक है, स्ट्रेट ऑफ बोस्फोरस, जो कि ब्लैक सी को और सी ऑफ मार्मरा को ज्वाइन करती है, ठीक है। और यहीं पर ये इस्तांबुल का नाम देख लो आप अच्छे से, आप देख सकते हो कॉन्स्टेंटिनोपल, ठीक है, जो कि टर्की की सिटी है। ओके, इसके अलावा ये जो मार्मरा सी है, सी ऑफ मार्मरा, इसको एजियन सी के साथ ज्वाइन करने वाली स्ट्रेट का नाम है डार्डेनलेस, डार्डेनलेस स्ट्रेट। ये बोस-, बोस्फोरस स्ट्रेट हो गई है। ब्लैक सी बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, थोड़ा ध्यान से देख लेना। और एक East China Sea, South China Sea बहुत इंपॉर्टेंट हो गए हैं, क्योंकि दोनों में टेंशन चल रही है। और यहाँ से कैसे भी उठ के क्वेश्चन अगर आ जाए तो जो करंट अफेयर में क्वेश्चन है वही अगर हम हैंडल नहीं करेंगे तो फिर वो कैसे करेंगे जो आज के दो तीन महीने महीने पहले इंपॉर्टेंट कवर, इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ थी वो कवर करें। समझ रहे हो कहने का मतलब, कंटिन्यू अपनी मेंटेन रखना तैयारी को। ओके, चलिए ठीक है, इस डिस्कशन में जो भी था वो देख लिया, न्यूज़पेपर में शेयर कर दूंगा। Thank you very much.